परिचाए ए रोहित, देखो मौसम कितना अच्छा है आ दीपक अरे रोहित, जरा इधर देखो यहाँ पर कई सारे मेड़क जल में कूद रहे हैं यह कहां से निकलाते हैं? यह बारिश के मौसम में निकलाते हैं क्योंकि तब सूखे का कोई भै नहीं होता है मेड़क आंतरिक गलपड़े यानि कलोम तथा अपनी तवचा द्वारा श्वसन करते हैं जबकि वायो में वे अपने फिपड़ों द्वारा श्वसन करते हैं उनकी तवचा शिलेश मयुक्त, चिकनी तथा सदेव नम बनी रहती है मैं तुम्हें एक रुचिकर बात पताता हूँ कि व्यस्क मेड़क में पूँच नहीं पाए जाती है तथा टेटपोल में पूँच उपस्तित होती है चलिए अब इसके विशे में और अधिक जानते हैं इस अध्याय में आप जन्तूओं की आकरी की तथा शारीर की के विशे में जानेंगे केचवा केचवा यानि फेरिटिमा पोस्थुमा एनलीडा संग का प्राणी होता है निम्न कारणों की वजह से इसका प्रयोग इस्म के अध्यन के लिए किया जाता है आर्क्टिक तथा अंडाक्टिक शित्रों को छोड़कर यह पूरे विश्म में पाया जाता है यह आसानी से उपलब्द हो जाता है यह आहानी कारख होता है अध्यन के लिए इसका आकार सुविधा चनक होता है इसकी आकरी की का भलीभांती अध्यन हो जुका है केचूओं का शरीर लंबा, बिलनाकार तथा दुईपाश्व सम्मिती का होता है शरीर का अग्र सिरा नुकीला तथा बिल खोदने में सहायक होता है जबकि पश्च सिरा अधिकिया कम कुंद होता है एक पून परिपक्व केचूएं की लंबाई समानिता चार से छे इंच तथा व्यास इसके एक चौथाई से कम अथवा एक इंच होता है शरीर की सतह अनुप्रस्थ गोल खांचो द्वारा शरीर खंडों में विभक्त होती है खंडों की संख्या सौ से अधिक होती है प्रोमुख यानी प्रोस्टोमियम तथा परितुंड यानी पैरिस्टोमियम केचूएं का सर प्रथक नहीं होता है अगरिसरे पर एक शंको रूपी मासल पाली पाई जाती है जिसे प्रोमुख कहते हैं जो मुख को ढखती है शरीर का पहला खंड परितुंड पैरिस्टोमियम या मुख खंड होता है जिसमें मुख उपस्तित होता है प्रोमुख समवेती होता है जिसकी जहायता से केचवा, प्रकाश तथा अंधेरे में अंतर ग्याद कर सकता है परियानिक यानि कलाइटेलम वेस्क क्रिमी में मोटी तथा ग्रंथिल तोचा का एक मुख्य बैंट परियानिक यानि कलाइटेम पाया जाता है जोकी शरीर के चौधवें, पंद्रवें तथा सोलवें खंड में इस्थित होता है शूक प्रथम तथा अंतिम खंड के अलावा प्रते खंड में छोटे उप तवचिये शूक इस्थित होते हैं ये कुछ घुमावदार या एस आकार की आकरिती वाली सनचनाए होती हैं जिनके सिरे यानि किनारे शुंडाकार होते हैं तथा ये सींग, सद्रिश पदार्थ, काईटिन से मिलकर बने होते हैं शारीरिकी केच्वे की शरीर, भित्ती, पतली, मुलायम, चिकनी, भूरे रंग की तथा चमकदार होती है उप तवचा यानि क्यूटिकल, देह भित्ती की सबसे बाहे परत होती है उप तवचा यानि क्यूटिकल के नीचे, कोशिकाओं की एक एकल परत पाई जाती है जिसे बाहे तवचिये यानि एपिडर्मल कोशिकाएं कहते हैं परियानिक यानि क्लाइटेलम के एक्षित्र में उपस्तित, बाहे तवचा, अतिधिक मोटी तथा अतिसमवहनी यानि विशिष्ट होती है परियानिक ग्रंथियां, एलबूमिन, अंडे की सफैदी का स्रावन करती हैं जो की कोकून के निर्मान में भाग लेता है केचवे की आहर नाल एक सीधी नलिका के रूप में इस्थित होती है यह प्रतम खंड में मुख से प्रारंब होती है तथा पश्च सिरे परिस्थित गुदा में समाप्त होती है मुख प्रतम खंड में मत्य अधर में उपस्थित एक छोटा अर्थ चंद्रकार छिद्र होता है जो की मासल प्रोमुख यानी प्रोस्टो मियम द्वारा संदक्षित होता है ग्रस्नी एक छोटी, मोटी भित्ती वाली तथा आडू के आकार वाला कक्ष होता है जो की तीन से पांचवें खंड तक फैला होता है ग्रस्नी की प्रिष्ट भित्ती मोटी तथा बल्ब सद्रिश होती है तथा इसे ग्रस्नी ये बल्ब भी कहा जाता है ग्रस्नी का एक लंबी, मोटी भित्ती वाली, संकुचित नलिका होती है तथा ये 5 से 8 फंड तक फैली होधी है पीशणी एक कटोर मौटी भित्तीयुक्त अंड़कार गक्ष होधी है जोकी 8 से 9 खंड में उपस्तित होधी है इसकी भित्ती अत्यधिक पीशिय होधी है तथा ये वृत्तिय पेशियों की एक मोटी परत का निर्माण करती है पेश्णी एक लंबे नलिकादार अमाशे में समाप्त हो जाती है जो की 10 से 14 खंड तक फैली होती है इसकी दीवारें अत्यधिक पेशिये तथा ग्रंतिल होती है तथा इसमें आंतरिक रूप से कई बलय पाये जाते है आंत्र आंत्र पतली भित्ति जुरी युक्त बाहर सतेह वाली चोडी नलिका होती है जो की 14 खंड के पश्चात प्रारंब होती है आंतरिक असर में छोटे बलय पाये जातے हैं जिनहें अंकुर कहते हैं ये एक अंकुर लंबा तथा सुविक्सित हो जाता है तथा आंत्रवलन बनाता है जो की आंत्र की प्रिष्ट दीवार से इसके लियुमेन में लटकी होती है 15-26 खंडों में सित आंत्र के भाग को पूर्व आंत्रवलनी क्षेत्र कहते हैं इसकी दीवारे समवहनी होती है तथा आंत्रिक रूप से मुड़कर अंकुर का निर्मान करती है इस भाग में कोई भी आंत्रवलन नहीं पाया जाता है आंत्र का आंत्रवलन ख्षेत्र 26 खंड से शुरू होता है तथा लगभग 23-24 खंडों में फैला होता है बलाशय अंत्र के 24 तथा 25 खंड में इस्थित होता है तथा इसमें आंत्रवलन तथा अंकुर नहीं पाय जाते हैं परी संचरण तंत्र केच्वे में बंद परी संचरण तंत्र पाय जाता है जो की हिर्दय रक्त वहिकाउं तथा रक्त से मिलकर बना होता है रक्त ग्रंथियां रक्त कोशिकाउं तथा हीमोगलोबिन का निर्माड करती हैं जो की प्लाजमा तथा शरीर के चार पाँच तथा छटवें खंड में उपस्तित रक्त ग्रंथियों में घुले होते हैं वॉल्व युक्त हिर्दय के चार चोड़े साथ, नौ, बारा तथा तेर्वें खंडों में उपस्तित होते हैं हिर्दय का संकुचन रक्त को एक ही दिशा में संचारित करता है छोटी रक्त वाहिकाएं आहारनाल, मिरुरज्जु तथा शरीर यानि देह भित्ति को रक्त पहुचाती हैं रक्त कोशिकाएं सौभाव में भक्षी होती हैं श्वसन तंत्र इनमें केचुओं में कोई भी विशेशी क्रित श्वसन तंत्र नहीं पाया जाता है श्वसन गैसों का विनिमय तवचा की नमी में घुलनशील तथा शरीर भित्ति के अंतर नहित रक्त वहिकाओं की गैसों के मद्धे होता है ये तवचिय श्वसन कहलाता है उत्सरजी अंग एक नलिकादार उत्सरजी अंग व्रिकक कहलाता है ये तीन प्रकार के होते हैं पठिये व्रिकक, अध्यावरणी व्रिकक तथा ग्रस्निये व्रिकक पठिये व्रिकक ये फेरिटिमा के सबसे लंबे व्रिकक है पठिये व्रिकक, पंद्रवें खंड के पीछे अंतर खंडिये पटों के दोनों ओर पाहे जाते हैं विशेश प्रकार का पठिये व्रिकक तीन मुक्य भागों से युक्त होता है नेफ्रोस्टोम, शरीर तथा अंतस्त धमनी यानी वहिनी अध्यावर्णी व्रिकक ये व्रिकक प्रथम दो खंडों को जोड़ कर शरीर भित्ती के पूरे अंतरी कास्तर पर प्रते खंड में फैले होते हैं ग्रस्निय व्रिकक ये चार, पाँच तथा छटवे खंड में ग्रस्नी तथा ग्रसिका के किसी ओर पर युक्मित गुच्छों के रूप में पाही जाते हैं प्रते गुच्छे में नेफ्रोस्टोम रहित सौ से भी अधिक कुंडलित शाखिये नलिकाएं पाही जाती हैं तंत्रिका तंत्र अधि ग्रस्निय या प्रामस्तिश्क गुच्छिका का एक जोड़ा सनलेथ होकर मस्तिश्क का निर्मान करते हैं जोकी तीसरे खंड के अगर तथा प्रिष्ट भाग में स्थित होता है ये एक जोड़ी परिधिये ग्रस्निय की सहायता से दो अधो ग्रस्निय गुच्छिकाओं जोकी ग्रस्नी के नीचे स्थित होती हैं उनसे जुड़ा होता है एक दोहरा अधर मेरूरज्जू अंतिम खंड तक फैला होता है गुच्छिकाओं मेरूरज्जू पर खंड के रूप में वेवस्थित होती हैं समवेदी तंत्र केचुए में प्रकाश और स्पर्श समवेदी अंग विक्सित होते हैं जो प्रकाश की तिवरता के अंतर को महसूस कर सकते हैं तथा प्रिथ्वी के कमपन को भी महसूस कर लेते हैं केचुए में विशेश प्रकार के रसायन समवेदी अंग होते हैं जो की रसायनिक उद्धिपनों के लिए प्रतिक्रिया करते हैं ये समवेदी अंग क्रिमी के अगरभाग में पाय जाते हैं जनन तंत्र केचुए उभैलिंगी होते हैं, अर्थात एक इही प्राणी में व्रिशन यानी नर, एवं अंडाशय यानी मादा दोनों जनन अंग मिलते हैं इनमें दस्वें वा ग्यार्वें खंड में दो जोड़ी व्रिशन उपस्तित होते हैं प्रतेक खंड में एक जोड़ा उपस्तित होता है, प्रतेक विरिशन विश्जन कोश में बंद होता है। प्रतेक विरिशन कोश शुकराण ये कीप में खुलता है, जोकी लंबी शुकरवाहिका में खुलती है। सत्रवे से लेकर 20 खंड तक, प्रोस्टेट ग्रंथी का जोड़ा हांतर के दोनों तरफ उपस्थित होता है सहायक ग्रंथियों के दो जोड़े पाये जाते हैं, सत्रवे तथा 19 खंड में प्रतेक में एक जोड़ा पाया जाता है संयुक्ट प्रोस्टेट और शुक्राणू वहिनी अठारवें खंड के अधर पाश में एक जोड़ा नर जनन छिद्र द्वारा बाहर खुलती है साथी छटे से नौवे खंड तक प्रते खंड में एक छोटे थेले नुमा संरचनाएं चार जोड़े शुक्राणू धानिया पाई जाती हैं मैतून के दोरान केचूए का एक जोड़ा शुक्राणूं का आदान प्रतान करता है जब तक की शुक्राणूं अंडाणूं तक समवहित नहीं हो जाता तब तक वो कोशों में संग्रहित होता है जिनें शुक्रग्राई का कहते हैं कुछ प्रजातियों में ये बाहे होता है। केचवा एक कोकून को स्रावित करता है, जिसमें वो अपने अंडों को जमा करता है, तथा उसका साथ ही शुक्राणू को संग्रहित करता है। शिशु क्रिमी लगभग पून विक्सित, किन्तु बहुत छोटे रूप में कोकून से बाहर निकलाते हैं। लगभग एक वर्ष में वे शिशु क्रिमी यानि केचवे पून आकार में विक्सित हो पाते हैं। कौक्रोच यानि तिलचटा कौक्रोच लंबी श्रिंगे काउं तथा पैरों वाले कीट हैं। आकारी की कौक्रोच यानि तिलचटे का शरीर मुख्यता, सिर, वक्ष तथा उदर क्षित्र में विभाजित होता है। कौक्रोच में सम्वेदी श्रिंगे काईं पाई जाती हैं, जोकी इन्हें आसपास के वातावरण का निरीक्षन करने में सहायता प्रदान करती हैं। कौक्रोच का सिर त्रीकोणिये होता है, तथा ये शरीर के समकोण पर होता है। ये खंडों के सल्लयन से बनता है तथा लचीली कर्दन के कारण ये सभी दिशाओं में घूम सकता है। सिर पर एक जोड़ी संयुक्त नेत्र तथा एक जोड़ी श्रिंगे काएं पाही जाती हैं, जो की वहतावरण का निरीक्षन करने में सहयता प्रदान करती हैं। इनके मुख में जबड़े पाए जाते हैं, जो की उपर तथा नीचे के बजाए बराबर बराबर में गतिशील होते हैं, तथा इनका बहुमुखी मुख इनके भोजन को काटने, चबाने, चाटने तथा गोधने में सहायक होता है। आकरिकी वक्ष शरीर का मद्धिभाग होता है, जिससे कीट की छे टांगें तथा दो पंख जुड़े होते हैं। प्रते एक टांग में उपस्थित दो पंजे तथा उन पर उपस्थित बाल कौकरोच को पकड़ने तथा दिवार पर आसानी से चड़ने में सक्षम बनाते हैं। कौकरोच की टांगें बहुत मजबूत होती हैं तथा वो लगभग 4.8 किलोमीटर प्रती घंटे की दूरी तक तह कर सकते हैं। वक्ष मुख्यता तीन भागों में बटा होता है। अग्रवक्ष, मध्यवक्ष तथा पश्चवक्ष। अग्रवक्ष ये टांगें कौकरोच के सिर के पास होती हैं। ये सबसे चूटी टांगें होती हैं। तथा कौकरोच को गमन करने के समय ये अवरोधक की भाती कारे क अग्र वक्ष का कुछ भाग कौक्रोच के सिर को भी ढखता है। मध्धे टांगें मध्धे वक्षिये टांगें ये टांगें कौक्रोच को गती बढ़ाने तथा कम करने में सहाइता प्रदान करती है। उदर कौक रोज यानि दिल्चट्टे में खंडित उदर पाया जाता है जिसमें आंतरीक अंग पाये जाते हैं एक नली का कार हिर्दय रक्त को अंगों तथा उतकों तक पहुँचाता है रक्त रंगहीन होता है क्योंकि इसमें आक्सीजन को धारण करने के लिए हीमोगलोबिन नहीं होता है महाधमनी रक्त को विशेश अंगों तक ले जाती है अधिकांश रक्त रिक्तिस्थानों के जाल यानि नेटवक द्वारा संचारित होता है जो रुधिर गुहा यानि हिमोसील कहलाता है शारी रिकी आहार नाल आहार नाल तीन भागों में विभगत होती है अग्रांत्र, मध्यांत्र तथा पश्चांत्र मुख एक छोटी पेशिये ग्रस्णी में खुलता है जिससे एक सीधी और संक्री नली ग्रासिका अंडिकलती है ग्रासिका एक भित्ती सद्रिश कोश में खुलती है जिसे श्यस्त यानि अन्नपुट कहते हैं जो की भोजन का संचै करता है इसके पास में ही ग्रंथिल जठर अथवा पीशणी उपस्तित होती है इसमें बाहर एक मोटा वर्तुल पेशी स्तर होता है तथा स्तर की उपत्वचा छैस धनों पर मोटी होकर उपत्वची ये दात बनाती है ये दात भोजन के मोटे कड़ों को पीशने में सहायक होते है मध्यांत्र एक संक्री एवं समान व्यास की नलिका होती है जिसमें उपत्वचा का आस्तर नहीं होता है अग्रांत्र एवं मध्यांत्र के संधिस्थल पर अंग्ली के समान छैसे आठ अंध नलिकाएं लगी रहती हैं जिनके सिरे बंद रहते हैं इनको यकृतिये या जट्रिये अंधनाल कहते हैं ये पाचकरस बनाती हैं मध्यांत्र तथा पश्चांत्र लंबी नलिकाएं होती हैं पश्चांत्र मध्यांत्र से चौड़ी होती है। पश्चांत्र तीन भागों में विभगत होती है। शुद्यांत्र, व्रहिदांत्र तथा गुदा। मध्यांत्र वाँ पश्चांत्र के संधिस्थल पर लगभग 100-150 पतली पीले रंग की नलिकाएं होती हैं, जिन्हें मेल पी की नलिकाएं कहते हैं। ये हीमो लिम्व से उस्सरजी पदार्थों के उस्सरजन में सहायक होती हैं। तिल्चट्टे में खुले प्रकार का परी संचरण तंत्र होता है। इसकी रुधिर वाहिनियां अल्प विक्सित होती हैं और रुधिर गुहां में खुलती हैं, तथा उसी में सभी अंतरंग अंग डूबे रहते हैं, जिसे रुधिर लसी का कहते हैं। रुधिर लसी का हीमोलिम्फ रंग हीन प्लाजमा वा रुधिर राणों से बना होता है। हीमो लिम्फ रंगहीन प्लाजम तथा रुधी राणों यानी हीमो सैट से मिलकर बना होता है, जो की कौक्रोच के रक्त को सफेद रंग प्रदान करता है। कौक्रोच का हिर्दय वक्ष तथा अधर की मध्य प्रिष्ठिय रेखा के पास इस्थित होता है। हिर्दय आगे चल कर कीपा कार कोश्ठकों में विभेदित होता है, जिसमें दोनों तरफ आस्से होते हैं। कौक्रोच का शौसन तंत्र शरीर के पाश्व की तरफ उपस्तित होता है। इसमें दस जोड़ी छिद्र पाए जाते हैं, जिन्हें शौसनाल कहते हैं। शौसनाल पुना विभाजित होकर पतली शाखित नलिकाएं बनाता है, जिन्हें शौसनलिकाएं कहते हैं। ये श्वास नलिकाएं वायू से आक्सीजन को ग्रहन करके शरीर के सभी भागों तक पहुचाती हैं। विस्रण विधी द्वारा श्वास नलिकाओं में गैसों का आदान प्रदान होता है। उच्सरजी तंत्र कौकरोच में उच्सरजन मेल पीगी नलिकाओं द्वारा होता है। जो की आहार नाल में मध्यांत्र तथा पश्चांत्र के संयोजन पर उपस्तित होती हैं। मेल पीगी नलिकाओं ग्रन्थिल तथा रोम युक्त कोशिकाओं द्वारा आस्तरित रहती हैं। जो की नाइट्रोजनी अप्शिष्ट पदार्थों का अफ्शोशन करके उन्हें यूरिक अमल में परिवर्तित कर देती हैं। इस प्रकार का उच्सरजी तंत्र यूरिक अ गुच्छिकाओं का बना होता है जो की शरीर के अधरतल पर पाई जाती हैं तथा युगमित अनुदैर्थ ये संयोजक से जुड़ी रहती हैं। तीन गुच्छिकाओं वक्ष क्षित्र में तथा छे गुच्छिकाओं उधर क्षित्र में इस्थित होती हैं। नेत्रों को तंत्रिकाएं भेशता है जनन तंत्र कौक रोज दुईलिंगी होता है नर प्रजनन तंत्र में एक जोड़ी व्रिशन पाए जाते हैं जहां से शुक्र वहक नीचे की तरफ इस्थित होते हैं तथा शुक्राशय द्वारा होती हुए स्खलनिये वहनियों में खुलते हैं स्खलनिये वहनियां शुक्राणू को परस पर एक बंडल में बांधे रखती हैं जिसे शुक्राणू धर कहते हैं शुक्राशय नर गोनोफोर में खुलता है जो की गुदा की अधर सतह पर उपस्तित होता है प्रजनन सहयक ग्रंथी छटवें और साथवें उधर खंडों में उपस्तित होती है नर युगमन प्रावर्थ यानी गोनफोफिस द्वारा बाहे जनन छिद्र निरूपित होते हैं मादा प्रजनन तंत्र में दो बड़े आकार के अंडाशय होते हैं जो उधर के दो से छटवें खंड में शरीर के पार्श्व पर इस्तित होते हैं प्रतेक अंडाशय आठ अंडाशयी नलिकाओं के समोह का बना होता है जिसमें परिवर्धित हो रहे अंडों की एक श्रिंखला पाई जाती है ये अंडाशय एक अंड वहनी से जुड़े होते हैं जो की जनन कक्ष में खुलती है इसके अतरिक्त छटवें खंड में एक चोड़ी शुक्राण उधानी उपस्तित होती है जो जनन कक्ष में खुलती है मैथुन के दोरान नरकौक रोज मादा के अंड वहनी में शुक्राणों को इस्थानांतरित कर देता है ये निशेचित अंडे एक संपुठ यानी कैपसूल में लिप्टे होते हैं जिसे अंड कवच कहते हैं फिर ये संपुठ भोजन के स्त्रोत के निकट उप्युक्त सतह पर त्याग दिये जाते हैं प्रतेक अंड कवच में लगभग 14-16 अंडे होते हैं इस प्रकार कौक्रोच में निशेचन आंतरिक तथा परिवर्दन पैरा मेटबोलस होता है जो की अर्भक अवस्था का अनुकरण करता है मेढक मेढक उभैचर होता है ये स्वच जल जैसे नालियों, तालों, तालाबों, जीलों, धीरे बहने वाली धाराओं आदी तथा जल निकायों के पास नमी वाली भूमी में भी पाया जाता है ये जीवन की उभैचर प्रणाली के लिए निमने लिखित अनुकूलनों को दर्शाते हैं तवचा श्वसन का एक मुख्य सहाय कंग है, जिसके लिए ये इसे नम बनाए रखता है जल में छलांग लगा कर शत्रों से स्वैम की रक्षा करते हैं निशेचन तथा परिवर्धन जल में होते हैं आका रिकी मेड़क का शरीर सेरे तथा धड़ में विभाचित होता है गर्दन तथा पूँच अनुपस्थित होती हैं तवचा दो भिन पर्तों बाहे उप तवचा तथा आंतरिक तवचा से बनी होती है ये संयोजी उतक कोशिकाओं तथा तंतुओं, रक्तवाहिकाओं तथा कोशिकाओं, मेरू तंतुओं तथा कोमल पेशिये तंतुओं से बनी होती हैं त्रीकोण ये आकार का सिर धड़ भाग से जुड़ा होता है आंतरीक मुख एक विस्त्रित अनुप्रस्त छिद्र होता है मुख के उपर एक जोडी कण पाली कमदूरी पर उपस्तित होते हैं दोन तरफ आखों के ठीक पीछे एक वर्लक कण पटह यानी टिपनेपम उपस्तित होता है आखें उपर तथा नीचे की पलकों द्वारा संरक्षित होती हैं धड अग्रवक्ष तथा पश्च उदर में बटा होता है धड में अग्रपादों तथा पश्च पादों का एक जोड़ा पाया जाता है प्रतेक अग्रपाद में निकटस्थ, उपरी भुजा, मध्धे अग्र भुजा, कलाई तथा हाथ की उंगलियां पाही जाती हैं पश्च पाद अग्रपाद से अधिक लंबे तथा अधिक मस्बूत होते हैं मेढक की आहर नाल निम्लिलिखित भागों में विभक्त होती है मुख तथा मुख ग्रस्निये गोहा मेढक में मुख चोड़ा, दरार सद्रिश, अर्थ चंद्रकार द्वार होता है जो की थूतन के सिरे पर स्थित होता है ये टिमपेनम की एक सतह से दूसरी सतह तक फैला हुआ है मेढक में मुख गुआ तथा ग्रस्नी परस पर मिलकर मुख ग्रस्निये गोहा बनाती है ग्रस्नी मुख ग्रस्निये गोहा का पश्च भाग ग्रस्नी को दर्शाता है ये दो द्वारों द्वारा छिद्रित होता है. भोजन नली के मध में चौड़ा तथा घुमाओदार द्वार इस्थित होता है. ये ग्रसिका में खुलता है. ग्रसिका ये एक चोड़ी तथा संकुचित नली का है. गर्दन की अनुपस्तिती के कारण ये बहुत छोटी होती ह तथा अमाशे तक फैली होती है अमाशे, ये देह गुहा में बाईं तरफ इस्थित होता है अमाशे आहार नाल का सबसे चोड़ा तथा लगभग दो इंच लंबा भाग होता है आहार नाल आंत्र अमाशे एक लंबी नली कादार आंत्र में खुलता है ये तीन भागों में विभक्त होती है, ग्रहणी, छोटी आंत्र या क्षुद्रांत्र तथा बड़ी आंत्र या वर्हदांत्र या मलाशय, ग्रहणी, ये आंत्र का यू आकार का अग्रभाग होता है, ये अमाशय के समांतर फैली होती है, चोटी आंत्र या शुद्रांत्र ये कई लूप बनाती है। ये पतली भित्ती वाली घुमावदार नलिका जो की लगभग आर्ट से दस इंच लंबी होती है। बड़ी आंत्र या व्रिधांत्र या मलाशय ये चोटी किंतु तुलनात्मक चोड़ी नलिका होती है। इसकी आंत्रिक सतह अनुदेर्ध वलियों में निर्मित हो जाती है। इसे मलाशय भी कहते हैं। अवसकर तथा अवसकर द्वार मलाशय के दूरस्त भाग को अवसकर या अवसकर कक्ष कहते हैं। इसमें गुर्दे तथा मुत्राशय की मूत्र जनन वहनियों के छिद्र खुलते हैं। शौसन तंत्र भोजन के ऑक्सी करण अथवा देहन द्वारा उत्पन उर्जा देनिक उपापचाई क्रियाओं को करने के लिए आवसक होती है। इस प्रक्रिया के दौरान ऑक्सीजन उपभोक में आती है तथा कार्बन डायोकसाइट निशकासित होती है। ऑक्सीजन को ग्रहन करने तथा कार्बन डायोकसाइट को त्यागने की प्रक्रिया सांस लेना कहलाती है। तथा रासाइनिक परिवर्तन जिनके द्वारा भूजन का आक्सी करण तथा उश्मिय उर्जा की विमुक्ती होती है तथा कार्बन डायोकसाइट का निर्मान होता है, श्वासन कहलाती है. परिसंचरण तंत्र दो अलिंद तथा एक निलाय होता है, हिर्दय एक जिल्ली में हिर्दया अवरन से ढगा होता है, एक तिर्भुजा कार संदचना जिसे शिरा कोटर यानी साइनस वेनुसस कहते हैं, हिर्दय के दाहिने अलिंद से जुड़ा रहता है, तथा ये मुख्य शिराओं जिन्हें महा थैली नुवा रचना धमनी शंकू में खुलता है, हिर्दय शरीर के सभी भागों से रक्त को एकत्रित करता है, तथा शरीर के सभी भागों में धमनियों तथा शिराओं द्वारा शरीर के सभी भागों में रक्त को प्रवाहित करता है, मेड़क में यकृत निवाही का तंत तथा व्रिक्किये निवाही का तंत्र पाय जाते हैं। रक्ताणूं यानि लाल रक्त कणिकाओं में केंध्रक पाय जाता है तथा ऑक्सीजन तथा कार्वन डायोकसाइड के परिवहन के लिए इनमें एक लाल वर्नक हीमोग्लूबीन पाया जाता है। रक्त की तुल्ना में लसिका में कुछ प्रोटीनों, रक्ताणों तथा प्लेट लेट्स का अभाव होता है. उत्सरजी तंत्र उत्सरजन उपापचय के परिणाम सरूप बनने वाले अप्षिष्ट पदार्थों के उन्मूलन की वह प्रक्रिया है, जिसमें हानी कारक उत्पाद शरीर से बाहर त्याग दिये जाते हैं. मेढक में वरिक्क का एक जोड़ा मुक्य उत्सरजी अंगो होता है. वरिक्क की सुक्षम सननचना कई लच्छेदार नलिकाओं की उपस्थिती को दरशाती है, जिसे मूत्र जन नलिकाएं कहते हैं. मूद्र जन नलिकाएं शीर्ष के रूप में प्रारंब होती हैं, जिसमें दो भित्तियां पाई जाती हैं, जो की ग्रन्थिल उपकला की चप्टी कोशिकाओं द्वारा आस्तरित होती हैं. तंत्रिका तंत्र तंत्र नियूरौन से बना होता है. तंत्रिका तंत्र तीन मुख्य भागों, केंद्रिये तंत्रिका तंत्र, परिधिये तंत्रिका तंत्र तथा स्वायत्य तंत्रिका तंत्र से मिलकर बना होता है. शरीर में मस्तिश्क का महत्व ये है कि वह शरीर की कोशिकाओं, उत्कों तथा अंग तंत्रों के कारियों का समन्वे तथा नियंतरण करता है जिससे कि वे एक इकाई के रूप में कारे कर सकें मेंठक का मस्टिश्क तीन भागों अग्र मस्टिश्क, मध्य मस्टिश्क तथा पश्च मस्टिश्क में विभक्त होता है। मेंठक के नर जनन अंग के अंतरगत एक जोड़ी व्रिशन, दस से बारा जोड़ी शुक्र वहिकाएं तथा एक जोड़ी मूत्र जनन नली का या मूत्र नली आते हैं। व्रिशन हलके पीले रंग के अंडाकार या बिलनाकार संदचना वाले होते हैं, जोकी लंबाई में एक इंच के होते हैं। अगर स्रे पर ये व्रिक की अधर सतह से पेरिटोनियम के वलए जिसे मेजोर कियम कहते हैं, इसके द्वारा जुड़े रहते हैं। प्रतेक व्रिशन से एक दर्जन शुक्र वहिकाएं निकलती हैं, जोकी व्रिशन से शुक्राणूं का वहन करती हैं। मूत्र नली बाहे जनन उत्पादों को शरीर से बाहर निकालती हैं, इसलिए ये मूत्र जनन ननिकाएं भी कहलाती हैं। मादा जनन तंद्र मेढ़क के मादा जनन अंग में एक जोड़ी अंडाशय, एक जोड़ी अंडवाहिनियां तथा एक जोड़ी मुत्रवाहिनी होते हैं। अंड़ाशय की जोड़ी देह गोहा के पश्च भाग में इस्थित होती है, तथा पेरिटो नियम के एक दोहरे वलय जिसे मैजोवेरियम कहते हैं, इसके द्वारा प्रिष्ट देह भृत्ती तथा वर्क की बाहरी सते से जोड़ी होती है। अंड़ाशय में कई पालियां पाई जाती हैं, जिनमें से प्रतेक जनन उपकला से आस्तारित होती है। अंड़वाहिनियां दो बहुत लंबी तथा मोटी भित्यों वाली घुमावदार नलिकाएं होती हैं। अंड़वाहिनि तीन क्षित्रों में विभगत होती है। अंड़वाहिनिय कीप ये अंड़वाहिनि का कीपा कार सबसे आगे वाला भाग है, जोकि चोड़े अंड़वाहिनिय द्वार या आशे द्वारा देहगुहा से संचारन करता है। मध्धिक कुंडलित भाग अंडवाहिनी का मध्धिबाग लंबा, संक्रा तथा अत्यधिक कुंडलित होता है। गर्भाशय अंडवाहिनी का पश्च भाग पुना चौड़ा होकर गर्भाशय अंड़कोश का निर्माण करता है। मेढक में निशेचन बाहे होता है। क्या आप जानते हैं? Sir John B. Gurdon द्वारा केंदरक प्रत्यारोपन यानि ट्रांस्प्लांट तथा कोशिका विभेतन। मेढक की आंतर में से एक कोशिका का केंदरक मेढक के अंड में प्रत्यारोपित किया जाता है, जो की एक सामान मेधक को जन्म देता है यह प्रयोग भुरूणिये विकास के दोरान जीन्स के नियंत्रन के अध्ययन में सहता करता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं केचुए का शरीर लंबा, बेलिनाकार तथा दोहिपारषविये सम्मिती वाला होता है केचुए में सिर प्रथक नहीं होता है तथा प्रथम तथा अंतिम को छोड़ कर केचुए का प्रते खंड में छोटे शुक कु पस्थित होते हैं केच्वे की आहार नाल प्रथम खंड में मुख से प्रारंब होकर पश्च सिरे परिस्थित गुदा पर जाकर समाप्द होती है. केच्वे में बंद प्रकार का परिसंचरंड तंत्र पाया जाता है. केच्वे में कोई भी विशेश प्रकार का शौसंद तंत्र नहीं होता है. प्रिथ्वी के कमपन को भी महसूस कर लेते हैं। केचुए उभैलिंगी होते हैं। अर्थात एक ही प्राणी में व्रिशन यानी नर इवं अंडाशय यानी मादा दोनों जनन अंग मिलते हैं। कौक्रोच लंबी शरंगिकाउं तथा पैरों वाले कीठ हैं। कौक्रोच का शरीर सिर, वक्ष तथा उदरक्षितर में विभाचित होता है। आहार नाल तीन भागों में विभक्त होती हैं। अगरांत्र, मध्यांत्र तथा पश्चांत्र। कौक रोच में खुला परी संचरंड तंत्र पाया जाता है। मेढक उभैचर होते हैं तथा मेढक का शरीर सिर तथा धड़ में विभाजित होता है। गर्दन तथा पूँच अनुपस्तित होती हैं। आक्सीजन को ग्रहन करने तथा कार्बन डायोकसाइट को त्यागने की प्रक्रिया सांस लेना कहलाती है। तथा रासाइनिक परिवर्तन जिनके द्वारा भोजन का आक्सी करन तथा उश में उर्जा की विमुक्ति होती है तथा कार्बन डायोकसाइट का निर्मान होता है। इसे श्वासन कहते हैं। मेढकों में सुविक्सित बंद प्रकार का परिसंचरन तंत्र पाया जाता है। मेढक में व्रिक का एक जोड़ा मुख्य उसरजी अंग होते हैं। तंत्रिका तंत्र तीन मुख्य भाग, केंद्रिये तंत्रिका तंत्र, परिधिये तंत्रिका तंत्र तथा स्वायत तंत्रिका तंत्र से मिलकर बना होता है। मेढक के नर जनन अंग के अंतरगत एक जोड़ी व्रिशन, दस से बारा जोड़ी शुक्र वहिकाएं तथा एक जोड़ी मूत्र जनन नली का या मूत्र नली आते हैं। मेढक के माधा जनन अंग में एक जोड़ी अंडाश है, एक जोड़ी अंडवाहिनियां तथा एक जोड़ी मूत्रवाहिनी होते हैं.